तो हमने कुलम्स लो की study कर ली है कुलम्स लो ने क्या किया है आपको एक value दे दिये force की और साथी साथ आपको direction बता दिया गया है ठीक है बट यहाँ पर आपको सिर्फ एक force ही तो दिया गया है और Newton's laws of motion आप मत भूलिएगा Newton's laws of motion बड़े अच्छे से force को mass relaxation की इक्विल बता है तो यहाँ पर आसानी से mechanics mix की जा सकती है और धेर सारे सवाल बनाया जा सकते हैं ठीक है मैं आपके सामने कुछ एक दो सवाल करके आपको present करता हूं ठीक है सबसे पहले आप equilibrium बना लीजिए अब मान लीजिए आपका equilitated triangle में हर corner पे q charge रखा हुआ है और यहाँ पर center पे एक small q है ठीक है आपको निकालना है इस small q पे force कितना है अब यह जो small q है equidistant है यहाँ से यहाँ से यहाँ से तो जो force लगेगा between these two ऐसा लगेगा ठीक है इन दोनों के बीच में force ऐसा लगेगा इन दोनों के बीच में force ऐसा लगेगा ठीक है और आप यह जानिएगा कि यह angle और यह angle 60 degrees है ठीक है और magnitude wise सारे force सेम है isn't it तो उसके बाद अगर आप इसका component लेंगे along x और along y axis तो देखिए क्या आता है along x axis आप component of force यहाँ पे लेंगे तो f sin 30 आएगा sorry f cos 30 आएगा यहाँ पे और f cos 30 यहाँ पे आएगा तो दोनों cancel हो जाएगे तो horizontally net force 0 है इस पे vertically अगर देखने जाएंगे तो इसका along this direction force आता है f by 2 का और इसका भी f by 2 आएगा कैसे f by 2 f cos 60 right so f by 2 plus f by 2 so total force is f तो उपर भी f है और नीचे तो f थाई तो net net 0 हो गया along y axis also so along x axis भी 0 है और along y axis भी 0 है तो net force on this charges 0 ओके तो यह तो एक symmetrical सा scenario हो गया अब हम जानते हैं एक और कुछ मतलब किस तरह से हम लोग mechanics और mix कर सकते हैं for example मान लीजे आपके पास एक string है इस तरह से ठीक है यह एक आपका charge है q1 charge है इसका mass है m1 इसके साथ ही साथ एक और charge लगा हुआ है और इसका charge है q2 और mass है m2 और यह इन दोनों के बीच का जो length है string का वो l है ओके आपको निकालना है tension इन दोनों charge के बीच में ठीक है चलिए अब इसको करते हैं तो सबसे पहले तो free boy diagram बना लीजे q1 का अब इन दोनों के बीच में जो force है अगर मान लीजे गिवन है q1 into q2 is greater than zero अगर एक गिवन है इसका मतलब है कि दोनों same sign है दोनों charges का तो दोनों एक दूसरे को ripple करेंगे राइट तो q1 पे force लगेगा इस direction में कितना magnitude होगा k times q1 q2 by l square ठीक है नीचे कितना लगेगा एक तो m1 g लगेगा और यहां से t1 भी तो लगेगा इस string के द्वारा tension राइट और यहां से भी एक t2 force लगेगा ठीक है तो यह लगेगा यह situation होगी यहां पे राइट आप यह हमेशा याद रखिए कि tension हमेशा चीजों को खीचेगा tension कभी भी इसको इस तरफ से धक्का नहीं दे सकता है tension string के along होता है और वो खीचता है यहां से यह string खीचेगी और वहां से वो string खीचेगी इसको ठीक है तो अब इसके बारे में हम लोग लिख लेते हैं equation Newton second of motion लिखने जाएंगे तो net force नीचे की तरफ अगर लिखें तो कुछ इस तरह से हम लोग लिख पाएंगे इसको k q1 q2 by l square is equal to 0 because acceleration is 0 all forces should be balanced right अब m2 का free boy diagram बना लेते हैं तो यह रहा m2 ठीक है नीचे तो m2 g आएगा यह तो earth pull कर रही है इसको m2 g force से right और एक repulsive force आएगी यहाँ पे इसको लिखेंगे k q1 q2 by l square और यह रहा आपका tension let us say this is t1 okay तो इसकी जो equation होगी वो कुछ इस तरह से होगी m2 g plus k times q1 q2 by l square minus t1 is equal to 0 ठीक है अब आप देख लिजिए आपके पास दो variable है t1 और t2 वहां से तो आप t1 directly निकाल सकते हैं ठीक है अगर आपको t2 भी चाहिए तो t1 की value यहाँ पर substitute कर दीजिए आपकी value of t2 आ जाएगी तो आप यह solve जब solve यह सवाल जब आप solve कर रहे होंगे तो आपके realize हो रहा होगा कि यहां पर जो electrostatic knowledge है वह इस नाट more than 5% of the problem इसंट इट यहां पर बस एक force की value ही तो निकाल के दिया electrostatic ने rest all is laws of motion तो इस तरह से धेर सारे topic के और हम बात करेंगे और वह topic है electric field का यह electric field बहुत ही बड़ा topic है इसके और हम detail में जानेंगे हम को minimum इसमें 3 घंटे बिताने पड़ेंगे उसके बाद हम कह सकते हैं कि हमने इस topic को अच्छे से कर लिया है ठीक है आप यह video देख रहे होंगे और video खतम हने के राद मैं आपको suggest करूंगा कि coulombs law के उपर आप कम से कम 20 से 30 सवाल खुद से लगाई है और अगर आपको कोई doubt आता है तो आप नीचे comment में मेरे लिख सकते हैं मैं आपका doubt immediately clear करने की कोशिश करूंगा ओके thank you